नमस्कार। Exercise number 3.4 chapter 3। अपन ने अभी तक जो एक्सरसाइज नंबर 3.3 में किया था वो था सब्स्टिट्यूशन मेथड। अभी अपना जो एक्सरसाइज 3.4 है वो है elimination method. Okay, elimination method means eliminate करना, या तो एक्स को या फिर वाई को। एलिमिनेट करना मीन्स विलोपन करना, लोप करना। इसके लिए क्या करते हैं, या तो अपने को दो समीकरण दिए रहेंगे, उन दो समीकरण में से सबसे पहले या तो एक्स का लोप करना है अथवा वाई का लोप करना है, और उसके बाद जो बचा हुआ चल है उसका मान ज्ञात करना है। ओके, देखिए अपन समझते हैं इसको। यहाँ पर अपन बात कर रहे हैं पहले एलिमिनेशन मेथड, विलोपन की रीत। इसके पहले अपन प्रतिस्थापन की रीत सीख गए थे। ओके, क्वेश्चन नंबर वन देखिए, विलोपन विधि से हल करना है। X plus y equal to five, two x minus three y equal to four, ये दो इक्वेशन अपन को दिया हुआ है। ओके, इनको नंबर डालते हैं। X plus y equal to five equation number one, two x minus three y equal to four equation number two. इन दो समीकरण में से या तो x को बराबर करना है या फिर y को बराबर करना है। यहाँ पर x का सहगुणक वन है, यहाँ पे x का सहगुणक टू है। ओके, तो अगर x का सहगुणक बराबर करना है तो इसको टू से मल्टीप्लाई करने पड़ेगा। ओके, अगर y का सहगुणक बराबर करना है तो यहाँ पे थ्री है तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई करने पड़ेगा। दोनों में से किसी एक के सहगुणक को बराबर करना है। सपोज अपन कर रहे हैं x का सहगुणक बराबर करना है, यहाँ पे टू एक्स है, यहाँ पे वन एक्स है, तो इक्वेशन नंबर वन को यहाँ पे टू करना है, तो इक्वेशन नंबर वन को अपन टू से मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, तो इक्वेशन नंबर वन को टू से मल्टीप्लाई करने पर इक्वेशन समीकरण एक इंटू दो, मतलब समीकरण एक को दो से गुणा करने पर, ऐसा अपन शब्दों में लिखेंगे। ओके, अब समीकरण जो एक था उसको टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये हो जाएगा two x plus two y equal to ten, मतलब समीकरण एक को दो से गुणा किया। ओके, अभी देखो समीकरण एक को दो से गुणा किया तो अपन को मिल गया समीकरण नंबर तीन, इक्वेशन नंबर थ्री। अभी अपन टू और थ्री को लेके सॉल्व करेंगे। ओके, क्योंकि इक्वेशन नंबर वन को तो अपन ने मल्टीप्लाई करके इक्वेशन नंबर थ्री कर दिया। ओके, अभी देखो इक्वेशन नंबर टू में यहाँ पे कितना है, टू एक्स है। इक्वेशन नंबर थ्री में यहाँ पे देखो टू एक्स है, एक्स का सहगुणक दोनों में बराबर है। ओके, अभी देखो यहाँ पर टू एक्स प्लस का है, इसमें भी टू एक्स प्लस का है। ओके, जब दोनों का निशान एक जैसा हो तो अपन माइनस करेंगे, मतलब घटाएंगे। ओके, मतलब समीकरण दो में से तीन को घटाने पर अगर इन दोनों का निशान यहाँ पे प्लस होता है और यहाँ पे माइनस होता तो इनको जोड़ते हैं तो क्या हो जाता, two x minus two x zero हो जाता, मतलब एक्स का विलोप विलोपन हो जाता। ओके, यहाँ पे x का विलोपन करने के लिए ये भी प्लस का है, ये भी प्लस का है, तो क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, मतलब समीकरण दो में से समीकरण तीन को घटाने पर। ओके, अभी देखो समीकरण दो में से तीन को घटा रहे तो पहले समीकरण दो लिखना है, two x minus three y equal to four, समीकरण दो लिखा, ऊपर लिखा। समीकरण तीन इसके नीचे लिखना है, two x plus two y equal to ten, ये लिखा। अपन जानते हैं जानते हैं कि जब समीकरण को घटाते हैं तो नीचे वाला जो व्यंजक है उसके निशान चेंज होते हैं। ये प्लस का था तो माइनस हो गया, प्लस का था माइनस हो गया, प्लस का था माइनस हो गया। Okay, two x minus two x zero हो गया, मतलब कट गया। ये minus three y minus two y कितना हुआ, minus five y, minus ten plus four तो माइनस सिक्स रहेगा, माइनस टू माइनस कट हो जाएगा तो y equal to six upon five. Okay, अभी देखो y का मान अपन को मिला सिक्स अपॉन फाइव। Y का मान अपने पास तीन समीकरण है, इक्वेशन नंबर वन, टू और थ्री, इन तीनों में से किसी भी एक समीकरण में y का मान रखना है। ओके, y का मान यहाँ पर अपन y का मान समीकरण एक में रखने पर, मैं एक में रख रहा हूँ। समीकरण एक था अपने पास x plus y equal to five, यहाँ पे y का मान रखा six upon five. Okay, six upon five, ठीक है। अब पेज नंबर खास देखना, देखिए पेज नंबर वन चला गया, अभी page number two. X equal to जो सिक्स अपॉन फाइव बाई तरफ था उसको अपन ने दाई तरफ लाया तो क्या हो जाएगा, प्लस का माइनस। ओके, इसके हर में कुछ भी नहीं है, मतलब क्या होता है, वन होता है। अभी इनको बट्टे वाली संख्याओं को घटाना या जोड़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, लसा लेना पड़ेगा। एक और पाँच का एलसीएम कितना मिलेगा, फाइव मिलेगा। फाइव इंटू फाइव कितना हुआ, ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्स, पच्चीस में से छः जाएगा तो उन्नीस रहेगा, बटे में पाँच है तो x का मान मिलेगा उन्नीस बटे पाँच और y का मान मिला था छः बटे पाँच। लास्ट में अपन को ये लिखना है एक्स वाई इक्वल टू, पहले x का मान उन्नीस बटे पाँच, फिर y का मान छः बटे पाँच, ये अपना आंसर हो जाएगा। इसी में एक और अपन क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन का फोर्थ। यहाँ पे दिया हुआ है दो समीकरण, x upon two plus two y upon three equal to minus one, और दूसरा समीकरण है x minus y upon three equal to three. Okay, पहले अपन क्या करते हैं, इनको मानक रूप में लिखते हैं। समीकरण पहला जो था अपने पास क्या था, x upon two plus two y upon three equal to minus one. Okay, इसको अपन लिखेंगे a x plus b y equal to c में, मीन्स जो बट्टे में संख्या है उसको अपन को हटाना है। दो और तीन का लसा कितना मिलेगा, छः मिलेगा। अब दो का भाग छः में तीन बार हुआ तो तीन को x से मल्टीप्लाई किया, थ्री एक्स प्लस तीन का भाग छः में दो बार हुआ, दो को दो से मल्टीप्लाई किया, कितना हुआ four y, okay equal to minus one, जो अपन को दिया हुआ है। ओके, अभी देखो यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई होगा सिक्स को वन से, तो समीकरण क्या बनेगा, three x plus four y equal to minus six. ये इक्वेशन नंबर वन। ओके, कुछ भी नहीं किया है, बटे वाली संख्याओं को जोड़ना घटाना लसा लेके अपन जैसे करते हैं वैसे ही करना है। इसमें एक्स और वाई व्यंजक दिया हुआ है। ओके, अभी देखो इक्वेशन नंबर टू अपने पास था x minus y upon three equal to three. Okay, यहाँ पे देखो एक्स अपॉन हर में कुछ नहीं है तो वन होता ही है, x upon one minus y upon three equal to three. One और थ्री का एलसीएम कितना मिलेगा, थ्री मिलेगा। एक का भाग तीन में तीन बार होगा, तीन को एक्स से मल्टीप्लाई किया, कितना मिला, three x minus y equal to three. अभी क्या करेंगे इसको थ्री से, देखिए इस थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, इसके बट्टे में वन होता है मतलब वन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री को थ्री से करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। देखिए अभी बात कर रहे हैं page number three. Okay, page number three. अभी देखो ये इक्वेशन बनेगा three x minus y equal to nine. Okay, अभी देखो अपने पास समीकरण इक्वेशन नंबर वन क्या था, three x plus four y equal to minus six. Okay, फिर देखो इक्वेशन नंबर टू ये क्या मिला अपने को, three x minus y equal to nine. Equation number one में देखो यहाँ पे एक्स का सगुणक कितना है, तीन है। यहाँ पे देखो इक्वेशन नंबर टू में एक्स का सगुणक कितना है, तीन है, दोनों का सगुणक बराबर है। ओके, इधर भी कितना है, थ्री एक्स है, और इक्वेशन नंबर टू में भी कितना है, थ्री एक्स, दोनों का सगुणक बराबर है तो गुणा करने की ज़रूरत नहीं है। इक्वेशन नंबर वन में भी थ्री एक्स प्लस का है, इक्वेशन नंबर टू में भी थ्री एक्स प्लस का है, तो क्या करेंगे, दोनों समीकरण को घटाएंगे। इक्वेशन नंबर वन में से इक्वेशन नंबर टू को माइनस करेंगे। ओके, मतलब समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाने पर ये अपन शब्दों में लिखेंगे। इक्वेशन नंबर वन लिखेंगे three x plus four y equal to minus six, equation number one दिया हुआ था। इक्वेशन नंबर टू दिया हुआ है three x minus y equal to nine, घटाना है तो नीचे वाला व्यंजक है उसका साइन चेंज होगा, ये प्लस का माइनस, माइनस का प्लस, प्लस का माइनस। यहाँ से देखो three x minus three x zero हो जाएगा, मतलब कट जाएगा। Four y plus one y equal to five y equal to, okay, minus six minus nine minus के फिफ्टीन। ओके, यहाँ से वाई का वैल्यू मिलेगा माइनस फिफ्टीन, ये फाइव कहाँ जाएगा, इसके हर में जाएगा। Okay, minus fifteen upon five, y equal to five से फिफ्टीन को कट करेंगे कितना मिलेगा, थ्री। ओके, माइनस तो लगा हुआ ही है, तो वाई का वैल्यू मिलेगा y equal to minus three. Okay, अभी देखो वाई का मान अपन को माइनस तीन मिला, अभी अपन को चाहिए एक्स का मान। वाई का मान समीकरण एक अथवा दो में रखना है, अपने पास दो इक्वेशन है, या तो वन में रखो या फिर टू में रखो। यहाँ पर मैं वाई का मान समीकरण एक में रखता हूँ।
समीकरण एक था अपने पास three x plus four y equal to minus six. यहाँ पे वाई का मान कितना रखेंगे, minus three. Three x plus four into minus three equal to minus six. Three x देखो प्लस इंटू माइनस क्या हो गया, माइनस हो गया, चार तीन बारह इक्वल टू माइनस छः। यहाँ से क्या मिलेगा, three x equal to minus six, minus twelve इधर आएगा तो plus twelve. Okay, three x equal to twelve में से सिक्स माइनस करना है तो कितना बचेगा, सिक्स। इसका क्या हो जाएगा, ये थ्री कहाँ चला जाएगा, छः के हर में चला जाएगा, एक्स इक्वल टू छः बटे तीन। इससे क्या मिलेगा, तीन दूनी छः, एक्स का मान मिलेगा दो। ओके, तो इस क्वेश्चन का अपना पास आंसर मिलेगा x y equal to two minus three, x का मान टू और वाई का मान माइनस थ्री। तो लास्ट में अपन को लिखना है x y equal to two minus three. Okay, thank you.